Hello everyone, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Class 10 ka hindi b और पाठ 2 का टॉपिक है हमारा Meera। और आप लोगों का, जैसे आप लोगों को पता है कि objective exam and subjective exam दोनों आप लोगों का हो रहा है, तो आज हम Subjective से कुछ क्वेश्चन आपको बताएंगे जिसमें आप लोगों को कुछ पंक्तियां दी जाएगी और उन पंक्तियों का आशय स्पष्ट करना होगा, यानी कि अर्थ स्पष्ट करना होगा। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाता रहे। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओगे वहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा। आप जैसे कि hindi b में पढ़ते हो तो आपके लिए एक उर्दू का प्लेलिस्ट बना दिया गया है, बाकी सभी क्लासेस का जो है अलग-अलग से फोल्डर बना दिया गया है, आप वहाँ जाकर देख सकते हो। इसके अलावा आप हमारे WhatsApp group, Telegram group, Instagram group के साथ भी जुड़ सकते हो ताकि आपको हर एक वीडियो का अपडेट तुरंत मिल पाए। चलिए स्टार्ट करते हैं, हम देखते हैं क्या है। सबसे पहले आप देख पा रहे हो ऊपर आपको लिखा गया है कि निम्नलिखित पंक्तियों का काव्य सौंदर्य स्पष्ट करना है। क्या है चलिए देखते हैं। सबसे पहले आप लोगों को कुछ पंक्ति दे दिया जाएगा, इन पंक्तियों को ध्यान से पढ़ना होगा। पढ़ने के बाद आपको उसका आंसर लिखना होगा। जैसे यहाँ पे कह रहा है कि हरि आप हरो जन री भीर, द्रौपदी री लाज राखी आप बढ़ायो चीर, भगत करन रूप नरहरि धरियो आप शरीर। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए क्या है इसका मतलब। इसका मतलब हो गया कि प्रस्तुत पंक्तियाँ कवित्री मीराबाई द्वारा रचित पद में से अवतरित है। ये तो आपको लिखना होगा कि किसने लिखा है, कहाँ से लिखा है। सबसे पहले बात तो ये आपको लिखना ही होगा, हर हालत में नोट डाउन करना होगा। उसके बाद लिखना है प्रस्तुत पंक्तियों में कवित्री श्री कृष्ण से अपने सांसारिक संतानों, संतानों का मतलब है ना दुखों, संतानों को दूर करने के लिए आग्रह करती है। जिस प्रकार श्री कृष्ण ने दुर्योधन द्वारा द्रौपदी का चीर हरण कराने पर चीर बढ़ाकर, चीर यानी कपड़ा, चीर बढ़ाकर द्रौपदी की रक्षा, ठीक है, क्या करी थी, द्रौपदी की रक्षा की थी तथा प्रहलाद की रक्षा के लिए नरसिंह का रूप धारण किया था, वैसे ही दयालु भगवान श्री कृष्ण उसकी सांसारिक कष्टों की कष्टों से रक्षा करे। ठीक है, प्रस्तुत पंक्तियाँ में कवित्री दृष्टांत अलंकार का सुंदर प्रयोग किया है। कवित्री ने अपने भावों को, भावों की अभिव्यक्ति तथा कृष्ण की दयालुता के वर्णन के लिए पौराणिक आख्यान का आधार लिया है। ठीक है, तो ये हो गया फर्स्ट वाले का आंसर। इसको आप लोग नोट कर लो, 10 बार पढ़ लो बढ़िया से, शांति मन से 10 बार पढ़ लो। पढ़ने के बाद ये देखिए, सोचिएगा आपके ये याद हो जाएगा, ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। ठीक है, इसको आप 10 बार 20 बार पढ़ लो अच्छे से। पढ़ने के बाद उसको लिखो। ठीक है, लिखोगे, 2-4 बार लिखोगे तो ज़रूरी है कि अगर मान के चलो ये अगर 100 वर्ड में है तो ज़रूर है कि आप 60 वर्ड 70 वर्ड ज़रूर लिख कर आओगे, एग्जाम में छोड़कर तो नहीं आओगे। ठीक है ना। तो लिखने की आप लोग आदत डालो, लिखने से क्या होता है, प्रैक्टिस बढ़ता है और अच्छा होता है आप लोगों के लिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या है। अगला सवाल है हमारा, बूढ़तो गजराज राख्यो काटी कुंजर पीर, दासी Meera लाल गिरधर हरो मिहारी भीर। अब इसका अर्थ स्पष्ट करेंगे।
इसमें क्या हो रहा है, प्रस्तुत पंक्तियां कवित्री मीराबाई द्वारा रचित पद में से है, अवतरित है। प्रस्तुत पंक्तियों में कवित्री श्री कृष्ण से अपने संतानों को दूर करने का आग्रह करती है, सेम टू सेम जो उसमें वो इसमें कहती है कि श्री कृष्ण अत्यंत दयालु है, उन्होंने डूबते हुए हाथी की रक्षा की तथा मगरमच्छ का वध किया। मीरा कहती है, मीराबाई कहती है कि मैं तो गिरधर गोपाल की दासी हूँ, मेरी पीड़ा का भी निवारण करो। कवित्री ने कृष्ण के भक्त वत्सल स्वरूप का वर्णन किया है। ठीक है, इसको देख लेना। आगे देखते हैं क्या है। तीसरा है हमारा, चाकरी में दर्शन पासियों, सुमरन पासियों खर्ची, भाव भक्ति जागीरी पासियों, तीन बताऊं तीन बत, तीनों बता सरसी। तो आप लोग बुक अगर आपके पास होगा तो आप लोग उसका देख लोगे, ठीक है, अगर नहीं है तो यहीं से नोट कर लेना। इसके आंसर में आपको लिखना है यहाँ पे कि प्रस्तुत पंक्तियाँ कवित्री मीराबाई द्वारा रचित है। इसमें कवित्री ने श्री कृष्ण की नौकरी करने का आग्रह किया है। कवित्री दासी के रूप में रहकर हर पल कृष्ण दर्शन पाना चाहती है। वह श्री कृष्ण की भक्ति रूपी जागीर सेवा तथा दर्शन तीनों एक साथ नौकर के रूप में प्राप्त करना चाहती है। पद में दास्य से भक्ति भाव है। पद में क्या है, दास्य से क्या है, भक्ति भाव है। ठीक है, तो ये इसका आंसर हो गया, इसको नोट कर लीजिए। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है। प्लेलिस्ट पे जाइए, वहाँ पर आप लोगों के लिए बहुत सारे वीडियोज़ हैं, जैसे हिंदी के, मैथ के, इंग्लिश के, उर्दू के, संस्कृत के, सभी विषय के वीडियोज़ आप लोगों को वहाँ पे मिल जाएगा। तो आप लोग को करना क्या है, वहाँ पे जाना है, अपने प्लेलिस्ट पे जाइए और एग्जाम की तैयारी अच्छे से कीजिए। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। Thank you.